हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? होप है गाइस आप सब ठीक होंगे। तो गाइस अगर आपका Aadhar card 10 साल पुराना है और अभी तक आपने उसमें कोई भी अपडेट नहीं कराई है तो आपको जो है अब अपने Aadhar card में अपडेट करानी होगी। सबसे बड़ी बात है कि अब जो है आप 14 june तक जो है Aadhar card को free में अपडेट करा सकते हैं। अदरवाइज अगर आप 14 june के बाद अपडेट कराते हैं तो यहाँ पर जो है अगर आप आधार सेंटर जाके अपडेट कराएंगे तो आपको पचास रुपये जो है फी देनी होगी। और जो है अगर आप online update कराते हैं तो पच्चीस रुपये फीस जो है आपको online पेमेंट करनी होगी। अभी जो है 14 june तक आप अपने Aadhar card को बिल्कुल free में अपडेट करा सकते हैं। तो आज इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि किस तरह आप अपने Aadhar card को free में अपडेट करा सकते हैं और पूरा सारा प्रोसेस आज इस वीडियो में लाइव करके देखने वाले हैं। सो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, वीडियो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। इससे पहले हमेशा की तरह अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन बटन दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि गाइज आपको इस चैनल पे टैक्स रिलेटेड वीडियोस हमेशा देखने के लिए मिलती रहेगी। यहाँ से करते हैं अपनी इस कमाल की वीडियो को जल्दी से स्टार्ट।
तो गाइस सबसे पहले जो है आपको my Aadhaar dot U I D I dot G O V dot in ये वाली वेबसाइट पे चले जाना है। यहाँ पे लॉगिन वाली ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपना Aadhar card नंबर डालना है। उसके बाद कैप्चे फिल करके सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। आपके Mobile नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ डाल के जस्ट लॉगिन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे गाइज आपको जो काफी सारी सर्विसेज के ऑप्शन देखने के लिए मिल जाती हैं। यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट अपडेट की ऑप्शन दिखाई दे रही है। तो यहाँ पे साफ साफ मेंशन किया गया है ये सर्विस जो है फ्री है। चौदह सिक्स दो हजार तेईस तक जो है ये सर्विस बिल्कुल फ्री है, आप डॉक्यूमेंट बिल्कुल free में अपडेट करा सकते हैं। तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपडेट वाली ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद जस्ट यहाँ पे जो है नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद अगेन नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो भी आपकी जो डिटेल्स होंगी वो जो है यहाँ पे शो हो जाएगी। इस चेक बॉक्स पे जो है आपको यहाँ पे क्लिक करना है और उसके बाद जो है यहाँ पे नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पर जो है आपको एक अपना डॉक्यूमेंट जो है प्रूफ जो है अपलोड करना होगा। यहाँ पे select valid supported document type पे क्लिक करेंगे तो सारी लिस्ट जो है आपको शो हो जाएगी। है जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास अवेलेबल है तो यहाँ पे उसको जो है आपने सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे मैंने ड्राइविंग लाइसेंस को सिलेक्ट किया है। उसके बाद view and detail upload document इस वाली ऑप्शन पे क्लिक करके जो है आपको यहाँ पे अपना डॉक्यूमेंट को अपलोड कर लेना है। उसके बाद देखिए नीचे की तरफ आएंगे तो गाइस यहाँ पे जो है आपको अपना एड्रेस प्रूफ के लिए एक डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा, अपलोड प्रूफ ऑफ एड्रेस, तो यहाँ पे सिलेक्ट करना है और यहाँ पे जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट अवेलेबल है उसको जो है यहाँ पर आपने सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे मैंने सिलेक्ट कर लिया इंडियन पासपोर्ट, तो इसको जो है ओके पे क्लिक किया। उसके बाद जो है view detail and upload document पे क्लिक करके यहाँ पर जो है उस डॉक्यूमेंट को आपने जो है अपलोड कर देना है। उसके बाद जस्ट यहाँ पे इस चेक बॉक्स पे क्लिक करना है, आई हेयर बाय गिवन इस ऑप्शन पे आपको जस्ट क्लिक कर देना है। उसके बाद जस्ट यहाँ पे नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है यहाँ पे ओके वाले बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है यहाँ पे देखिए 14 june तक जो है ये सर्विस बिल्कुल फ्री है। जस्ट आपको यहाँ पे सबमिट वाले बटन पे क्लिक करना है।
और सबमिट वाले बटन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो है मेरा डॉक्यूमेंट जो है अपडेट हो गया है। तो उसके बाद जो है यहाँ पे ट्रांजेक्शन स्टेटस भी सक्सेस लिखा आ रहा है, अमाउंट भी देखिए आपको जीरो शो हो रहा है। तो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं आप अपनी एक्नॉलेजमेंट स्लिप। उसके बाद जो है अगर हम गो डैशबोर्ड में जाते हैं, यहाँ से गाइज अगर आप थोड़ा नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे जो आपके aadhar card में क्या स्टेटस चल रहा है, यहाँ से आप अपने aadhar card का स्टेटस चेक कर सकते हैं। जो डॉक्यूमेंट आपने अपडेट कराया है उसका स्टेटस सारा जो है आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा।
तो गाइस वीडियो एंड तक देखिए तो अच्छी तरह समझ आ गया होगा कि किस तरह आप अपने aadhar card को अपडेट करा सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि गाइस आप लोगों के एक ही लाइक से मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। Bye bye.